पंजाब सरकार ने जेल में बंद कैदियों के लिए एक अहम फैसला लिया है और इस फैसले की चर्चा सभी तरफ है। अब जेल में बंद कैदी अपने हस्बैंड या वाइफ से अलग कमरे में मिल पाएंगे और शारीरिक संबंध भी बना पाएंगे। इनफैक्ट इस सर्विस की शुरुआत हो चुकी है। पंजाब के गोइंदवाल जेल में बंद गुरजीत सिंह ने पहली बार ये सुविधा हासिल की है। गुरजीत सिंह ने एक मीडिया हाउस से बात करते हुए बताया कि उनकी वाइफ उनसे मिलने आई थी और इस दौरान जेल अथॉरिटीज़ ने उन्हें वाइफ के साथ मिलने के लिए अलग से कमरा भी दिया, जहां पर एकांत में पति-पत्नी मिल पाए और संबंध बना पाए। गुरजीत सिंह मर्डर के केस में जेल में बंद है। गुरजीत सिंह ने बताया कि कई बार कैदी जेल के अंदर अकेलापन महसूस करता है, वो डिप्रेशन में जाता है, ऐसे में उसे अपने साथी की बहुत ज़रूरत होती है। गुरजीत सिंह ने बताया कि कुछ दिनों पहले जब मेरी वाइफ मुझसे मिलने आई थी तो जेल वालों ने हमें अलग कमरा दिया। अब तक जेल में रूल्स ये थे कि आप अपने मिलने आए किसी भी मेंबर से अलग से या अकेले में बात नहीं कर सकते, हमेशा एक सेफ दूरी से बात करनी होती थी और बीच में एक कांच की दीवार थी। लेकिन अब पति या पत्नी कोई भी जेल में बंद है और उससे मिलने के लिए उसका दूसरा पार्टनर आता है तो उन्हें एक कमरा दिया जाएगा जहां पर वो अकेले समय बिता पाए। जिन अथॉरिटीज़ ने ये फैसला लिया है उनका कहना है कि जुर्म जो है वो पति या पत्नी ने किया है जो जेल में बंद है, जो जेल में बंद नहीं है उसे क्यों सज़ा मिले, इसीलिए जेल अथॉरिटीज़ ने ये कदम उठाया है। उनका कहना है कि हम सुनिश्चित करना चाहते हैं कि जितने भी कैदी जेल में बंद है वो सही ढंग से वापस बाहर आए और उसके लिए ज़रूरी है कि इस दौरान उन्हें ट्रीटमेंट भी ठीक मिले। in अथॉरिटीज़ ने यह भी बताया कि ये फ़िलहाल के लिए पायलट प्रोजेक्ट है, अगर ये ठीक चला तो आगे चलकर और भी जेल में ये सिस्टम शुरू कर दिया जाएगा। फिलहाल सत्रह जेलों में ये फैसिलिटीज़ कैदियों को दी जा रही है। कई अदालत भी हैं जिन्होंने इस मामले में अपना पॉजिटिव फैसला दिया है और उनका कहना है कि जेल में बंद है लेकिन उससे उसके शारीरिक संबंध बनाने का हक हम नहीं छीन सकते हैं। कोई भी मैरिड है जो अगर अपने स्पाउस से मिलना चाहता है तो वो जेल के प्रीमाइसेस में मिल सकते हैं एकांत में। वैसे तो इस फैसले को जस्ट लिया गया है और इसकी शुरुआत हुई है, लेकिन शुरुआत होते ही कैदी काफी उत्साहित दिखे हैं। अब तक तीन सौ पिचासी कैदी इसका आवेदन कर चुके हैं कि वो अपने स्पाउस से अकेलेपन में मिलना चाहते हैं। अब इसमें कई सारे सवाल है कि क्या सब तरह के कैदियों को ये सुविधा मिलेगी, उन्हें भी जो टेररिस्ट है और गैंगस्टर है, तो जेल अथॉरिटीज़ ने बताया कि जो हाई रिस्क वाले क्राइम करने वाले लोग हैं, जो गैंगस्टर हैं, जो टेररिस्ट हैं, या फिर जिन्होंने यौन शोषण किया हो, डोमेस्टिक वायलेंस किया हो, बच्चों के साथ यौन अपराध किया हो, उन लोगों को ये सुविधा नहीं मिल सकती है। इसके अलावा जिन कैदियों को टीबी है, एचआईवी है, उन कैदियों को भी ये सुविधा नहीं दी जाएगी। इसमें कुछ और रूल्स भी है, जैसे कि जिस कैदी ने जेल में रहते हुए पिछले तीन महीने में कोई अपराध किया है उसे ये सुविधा नहीं मिलेगी। जेल में रहते हुए अगर किसी कैदी ने जेल का रूल तोड़ा है उसे भी ये सुविधा नहीं मिलेगी। जेल में रहते हुए जो ड्यूटीज किसी कैदी को दी जाती है, अगर उसने अपनी ड्यूटीज पूरी नहीं की है पिछले तीन महीने में, वो भी इस सुविधा का लाभ नहीं ले पाएगा। किन कैदियों को इस सर्विस के लिए प्रायोरिटाइज किया जाएगा तो उसमें नाम शामिल है उन कैदियों का जो लंबे समय से जेल में बंद है और जिनकी सज़ा अभी और लंबी है, वो अपने स्पाउस के साथ मिल पाएंगे। इसके अलावा जिन कैदी के एक ही बच्चा है उन्हें भी ये सुविधा दी जाएगी। तो आपका क्या मानना है, पंजाब सरकार द्वारा जेल के अंदर ये जो सुविधा शुरू की गई है ये कैदियों के लिए अच्छा है या फिर सज़ा काट रहे हैं कैदी, उन्हें किसी भी तरह की फैसिलिटी देना ठीक नहीं? कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर शेयर करें।